Hello there and once again welcome back to Twitter Ads course, myself Umar Tazkeer. आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं किस तरीके से हम लोग बिल्कुल स्क्रैच से एक ऐप इंस्टॉल कैंपेन जो है उसको सेटअप कर सकते हैं। तो गाइज इसके लिए मैं सीधे आ चुका हूं अपने लैपटॉप के स्क्रीन के ऊपर और यहां पर सबसे पहले आप जिस भी ऐप के ऐप इंस्टॉल्स इंक्रीज करना चाहते हैं उस ऐप को आपको क्या करना है, यहाँ ऐप मैनेजर में जाकर ऐड कर देना है। जिसको ऐड करने की जो प्रोसेस है काफ़ी सिंपल है। देखो यहाँ पर मैंने दो ऐप्स जो है वो ऐड कर रखी हैं, एक अपनी ऐप है और एक हॉटस्टार है। लेट से अगर आपको यहाँ पर कोई और भी ऐप ऐड करनी है तो आप यहाँ सेलेक्ट कर लें, एंड्रॉयड ऐप है आपकी या आईफोन की ऐप है, आईओएस ऐप है, आईपैड की ऐप है, और उसके बाद गूगल प्ले यूआरएल जो है वो आपको यहाँ पर मेंशन करना है इनकेस अगर आपने एंड्रॉयड जो ऐप है वो सेलेक्ट कर रखा है, ठीक है। तो जैसे मैं यहाँ पर आ जाता हूँ, देखो हॉटस्टार यहाँ पर सेलेक्टेड है। Let's pick up any other app, let's say if we want to increase the app installs of Google app, ठीक है। तो ये आप आ जाओ यहाँ पर और ये होता है आपकी ऐप का यूआरएल, ठीक है, और इसको हम लोग यहाँ पर लेकर आ जाते हैं, ठीक है, और इसको आपको यहाँ पर पेस्ट करना है, ठीक है। या तो आप यूआरएल पेस्ट करें, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो मेंशन है, या तो आप यूआरएल पेस्ट करें या फिर आप आईडी जो है वो पेस्ट कर सकते हैं। तो ये देखो जो आईडी इज इक्वल टू के आगे लिखा हुआ है ना, मैं आपको जूम करके दिखाऊं, ये आपकी बेसिकली आईडी होती है। यहाँ पर भी आप देख लो, ये जो आप देख रहे हो यहाँ पर कॉम डॉट करके, ये आपकी ऐप आईडी होती है। तो अगर आपको इसको यूज करना है that you can also use, या आपके ऊपर है, या आप पूरा यूआरएल भी डालना चाहें that you can also do. उसके बाद आपको क्या करना है, इसको सेव कर देना है सो that जो ऐप है वो यहाँ रिफ्लेक्ट हो जाए, ठीक है। हमने केवल आपको एक्सप्लेन करने के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पर जो ये ऐप है ऐड की है, हमारा कोई पर्पज नहीं इस पर्टिकुलर ऐप के लिए एड्स को रन करना। इसके बाद आप आ जाओगे सीधे एड्स मैनेजर के ऊपर और अपने App Install Campaigns को रन करना स्टार्ट करोगे। तो गाइस जब आप अपने App Install Campaigns को क्रिएट करने जाओगे, ठीक है, जैसे मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, तो आप देखोगे ऐप से रिलेटेड आपको दो तरीके के कैंपेन्स दिखते हैं। एक तो प्योरली ऐप इंस्टॉल का कैंपेन दिखता है, जहां पर आपका ऑब्जेक्टिव ये होता है कि मेरे ऐप के ज़्यादा से ज़्यादा इंस्टॉल्स बढ़ें, और एक जो आपको कन्वर्जन के अंदर दिखता है ऐप री इंगेजमेंट। अगर आप चाहते हो कि आपका ऐड उन लोगों को दिखे जिनके चांसेस ज़्यादा हैं कि वो वापस जो है वो आपकी ऐप के साथ इंगेज करें, ठीक है, दैट इज ऐप री इंगेजमेंट। अब इसके लिए काफ़ी कुछ हमें कन्वर्जन सेटिंग्स वगैरह करनी पड़ती हैं, ठीक है, तो इसको हम लोग बाद में देखेंगे। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, इस पर्टिकुलर App Install Campaign को रन करने के लिए भी, जो ये वाला है आपका नॉर्मल App Install Campaign, इसको रन करने के लिए भी आपको कुछ थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस कह लें, टूल्स कह लें, उनकी आपको हेल्प की ज़रूरत पड़ती है। अभी मैं आपको बताता हूँ कहाँ पर आपको उसकी ज़रूरत पड़ेगी, बस ध्यान से देखिएगा, वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैं ऐप इंस्टॉल सेलेक्ट करूंगा यहाँ पर और नेक्स्ट के ऊपर मैं जाऊंगा, ठीक है। तो लेट से हमें अगर हमारी ऐप का जो इंस्टॉल्स है वो इंक्रीज करने हैं तो what we can do is, मैं यहाँ मेंशन कर देता हूँ ये एक ऐप इंस्टॉल कैंपेन है फॉर Umar Tazkeer, ठीक है। और सीबीओ वगैरह हमें यूज़ नहीं करना क्योंकि इनका इस्तेमाल हम लोग स्केलिंग वगैरह में करते हैं, जब हमारे पास कुछ डेटा आ जाती है, कुछ हमें जो हमारे एड ग्रुप्स हैं वो मिल जाते हैं, सक्सेसफुल विनिंग एड ग्रुप्स मिल जाते हैं, विनिंग ऑडियंसेस मिल जाती है, उस पर्टिकुलर केस में फिर हम लोग फर्दर सीबीओ को एडवांस Strategies में यूज़ करते हैं। फाइन, तो यहाँ पर हमने हमारा फंडिंग सोर्स या जो हमारा पेमेंट सोर्स है वो हमने सेलेक्ट कर लिया, कैंपेन का नाम रख दिया, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे हम लोग, एड ग्रुप का नेम हम इस हिसाब से रखेंगे जिस हिसाब से हमें ऑडियंस सेलेक्ट करनी। तो मुझे इंडिया में टारगेट करना है मार्केटिंग से रिलेटेड ऑडियंस को, तो मैं सेलेक्ट कर लूंगा। जैसे मैं ऐप के ऊपर जाऊंगा यहाँ पर, तो what I can do is मैं अपनी ऐप जो है यहाँ पर सेलेक्ट कर सकता हूँ। अब बहुत ध्यान से देखना, यहाँ पर आप देखो, to use the app purchase goal with this app you need to add, install and purchase events in your mobile measurement partner. मतलब अगर आप यहाँ पर आए और जो गोल देख रहे हैं, बट जब कभी भी आप ऐप परचेजेस या आप ऐप इंस्टॉल्स के ऊपर जाएंगे, ठीक है, आप क्या देखेंगे, आपको बार-बार बोलेगा कि आपको मोबाइल मेजरमेंट पार्टनर्स को यूज़ करके अपने जो इवेंट्स हैं उनको सेटअप करना पड़ेगा। अब मोबाइल मेजरमेंट पार्टनर ना कुछ एप्लीकेशंस बोल लें, सॉफ्टवेयर्स बोल लें आप, या थर्ड पार्टी टूल्स बोल लें, ये हैं जो बेसिकली आपकी ऐप और जो Twitter Ads है इसके बीच में कनेक्शन स्टैब्लिश करते हैं, ताकि आप अपनी ऐप के अंदर जो इवेंट्स हैं उनको बड़ी ईजिली जो है वो डिफाइन कर पाएँ। तो जब तक आप अपने इस पर्टिकुलर मेजरमेंट मोबाइल पार्टनर के थ्रू ये इवेंट्स डिफाइन नहीं करेंगे, ठीक है, जो आपके इंस्टॉल इवेंट है, तब तक आप जो अपना गोल है वो ऐप परचेजेज या ऐप इंस्टॉल्स नहीं सेलेक्ट कर सकते। तो आपके पास केवल एक ही ऑप्शन है, आप ऐप क्लिक सेलेक्ट करें। अगर आप ये सेलेक्ट भी करते हैं ना, जैसे मैं दिखा देता हूं आपको, अगर आप ऐप इंस्टॉल सेलेक्ट करते हैं कहीं ना कहीं आपको एरर दिख जाएगा जब आप आगे बढ़ेंगे, ठीक है। जैसे मैं नेक्स्ट नेक्स्ट करके आपको क्विकली दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पर देखो, जैसे मैं एड लेवल पर आता हूँ, आपको देखो यहाँ पर एक एरर दिख रहा है, ठीक है, com dot Umar Tazkeer dot courses doesn't have, मतलब app doesn't have conversion event setup, add conversion events to use the app install goals. तो ये आपको कभी भी ना पब्लिश करने नहीं देगा। अगर मैं नेक्स्ट पे जाऊं तो देखो लॉन्च कैंपेन नहीं करने दे रहा, और यहाँ पर भी शायद आपको एरर दिखा रहा होगा, देखो ऊपर दिखा रहा है, है ना, यहाँ पर आपको एरर दिखा रहा है और ये आपको कैंपेन जो है वो लॉन्च करने नहीं देगा, ठीक है। तो हमें क्या करना है, हमें वापस आना है यहाँ पर, ठीक है। या तो हम उस चीज़ को सेटअप कर लें जो मैं आपको बता दूंगा किस तरीके से इसको सेटअप किया जाता है, ठीक है, या फिर आपके पास इनिशियली यही ऑप्शन होता है कि आप यहाँ पर आ जाओ और ऐप इंस्टॉल की जगह आप ऐप क्लिक्स के ऊपर मूव करें, ठीक है। जैसे आप ऐप क्लिक्स के ऊपर मूव करेंगे आप देखेंगे ऑप्शंस जो है वो गायब हो जाएंगे। तो मैं यहाँ पर ऐप सेलेक्ट कर चुका हूँ अपनी, हमारा जो डेली बजट है that is totally up to us. Starting में लेट से मैं ट्वेंटी डॉलर्स रखना चाहता हूँ, ठीक है। स्टार्ट डेट हम अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेंगे एंड then हमारा जो गोल है वो ऐप क्लिक्स है, फाइन। हमारा जो गोल है वो ऐप क्लिक्स है, वो मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। पे बाई आप ऐप क्लिक्स रखें, डिपेंडिंग ऑन योर बजट। अगर आप चाहते हैं कि आपका बजट जो है वो पूरी तरीके से जो है वो यूज़ हो तो आप एसेलरेटेड के ऊपर जा सकते हैं, बट इस पर्टिकुलर केस में जैसे मैंने पहले भी आपको बताया है कि जब पेसिंग आपकी एसेलरेटेड होती है तो थोड़ा सा बजट ना आपका ठीक ठाक होना चाहिए, तभी आप एसेलरेटेड पेसिंग रखें, अदरवाइज आप स्टैंडर्ड के ऊपर जाएं, सेफ रहता है थोड़ा सा। तो मैं स्टैंडर्ड सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद अकॉर्डिंग टू योर जो आपकी ऐप है, जो रिक्वायरमेंट है, उसके हिसाब से आपको अपनी टारगेटिंग सेलेक्ट करनी है। तो मैं जैसे मार्केटिंग की बात करी तो मैं डेमोग्राफिक में जेंडर में एनी सेलेक्ट कर लेता हूँ, कंट्री हमारी इंडिया है, लैंग्वेज लेट्स इग्नोर, और डिवाइसेस में आप देखो यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि हम लोगों ने एंड्रॉइड ऐप सेलेक्ट करी तो बाय डिफॉल्ट ये हमारा ऐड एंड्रॉइड डिवाइसेस पे ही दिखाएगा। अब यहाँ पर डिवाइसेस में भी वर्जन्स, एंड्रॉइड वर्जन्स के बेसिस पर you can filter out the things. अब ये चीज़ टोटली इस बात पे डिपेंड करती है कि आपकी जो ऐप है वो किस टाइप के वर्जन्स को सपोर्ट करती है। बहुत सारी ऐप्स होती हैं जो एंड्रॉइड पाई और उसके ऊपर ही काम करती है, तो उस पर्टिकुलर केस में आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो it is very subjective and it depends on the situation कि किस टाइम पर किस चीज़ की जरूरत है, राइट। तो इसी तरीके से डिवाइस मॉडल भी होता है, ठीक है। इट अगेन डिपेंड्स ऑन कि आपकी ऐप उस डिवाइस मॉडल के कंपेटेबल है या नहीं। तो ये सारे फीचर्स कंपेटेबिलिटी के हिसाब से होते हैं। कनेक्शंस वाईफाई लोग तब सेलेक्ट करते हैं, वैसे तो ज़्यादातर केसेस में एनी होता है, बट वाईफाई उन सिनेरियोज में कंसिडर किया जाता है जब आपको लगता है कि आपको उन लोगों को टारगेट करना है जो ऑफिस में होते हैं, ठीक है, अपने वर्क स्पेसेस पे होते हैं। क्योंकि ऐसे माना जाता है कि भाई जैसे मैं यहाँ पर अपने वर्क स्पेस पे हूँ तो यहाँ पर मैं वाईफाई को यूज़ कर रहा हूँ, है ना। तो इस तरीके से थोड़ा सा आइडिया लगाया जाता है कि अगर हम वाईफाई टारगेट करें विच मीन्स दैट हम उन लोगों को टारगेट कर रहे हैं जो ऑफिस में होंगे या घर में, मतलब ट्रैवल वगैरह नहीं कर रहे होंगे, ठीक है। आई बिलीव कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया। करियर की ऐसा कोई ज़रूरत नहीं है कि आपको जियो टारगेट करना है, क्या करना है। इसे आप अगर यहाँ पर सेलेक्ट करें, जैसे मैं इंडिया के लिए I N select करता हूँ तो you are going to see all different these cellular services providers, but इनकी हमें ज़रूरत नहीं। So will ignore this for this particular moment. और एक बड़ी मज़ेदार सेटिंग्स यहाँ पर आप देखो, target people who first used Twitter on a new device और करियर, जिन्होंने पहली बार Twitter का इस्तेमाल किया होगा, ठीक है। तो देखो ऐसी टारगेटिंग तब करी जाती है जब आपको ना बहुत सारे न्यू यूजर्स को कैप्चर करना होता है, ठीक है। तो जैसे मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ तो मुझे उन लोगों को टारगेट करना है जिन्होंने Twitter को जो है पहली बार यूज़ किया हुआ है विद इन लास्ट वन मंथ या टू मंथ्स। तो थोड़े से नए यूजर्स जो हैं उनको अगर हम टारगेट करना चाहें then we can use this option, but अभी के लिए हम इसको इग्नोर करेंगे, ठीक है। उसके बाद कस्टम ऑडियंस तो हमें यूज़ नहीं करनी। कोल्ड ऑडियंस में मैं कीवर्ड्स में मार्केटिंग ले लेता हूँ एक बार, मार्केटिंग या मार्केटिंग से रिलेटेड मैं कीवर्ड्स जो है वो इंक्लूड कर लूँगा, ठीक है। अगर मुझे लगता है मार्केटिंग से रिलेटेड बहुत ही पॉपुलर Twitter हैंडल्स भी हैं और उनके जो फॉलोअर्स हैं वो जेन्युइन हैं, तो मैं चाहूँगा कि उन फॉलोअर्स के जो लुक अलाइक फॉलोअर्स होते हैं या लुक अलाइक्स होते हैं बेसिकली, उनको भी जो है हमारा ऐड जो है वो दिखाई दे। तो अगर हमारे पास Twitter हैंडल्स हैं उस तरीके हम रिसर्च करके निकाल सकते हैं, then we can go ahead and put those handles over here, right, and then we can target on the basis of the interest. देखो movies, TV shows and events ये मैं जनरली अवॉइड करता हूँ, बट इवेंट्स का आप इस्तेमाल तब कर सकते हैं जब आपको लगता है कि आपकी फील्ड से रिलेटेड कोई बहुत ही पॉपुलर जो इवेंट है वो होता है और लोग उसमें इंटरेस्टेड हो, then you can target, right. उसके बाद देखो अगर हमें Twitter ऑडियंस प्लेटफॉर्म यूज़ करना है तो हमें इन फॉर्मेट्स के अकॉर्डिंग यहाँ पर जो हमारे क्रिएटिव्स हैं उनको यूज़ करना होगा, ठीक है। तो मैं फॉर नाउ अगर मुझे Twitter ऑडियंस प्लेटफॉर्म को नहीं यूज़ करना है, I can go ahead and switch it off, ठीक है। और उसके बाद मैं आ जाता हूँ नेक्स्ट पे, और अब हमारा जो एक्चुअल क्रिएटिव है जो इन लोगों को दिखेगा with the call to action of app install, उसको हम लोग यहाँ डिजाइन करने वाले हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जैसे ऐड वन ही लिखा रहने देता हूँ, and app is the destination, ठीक है, जहाँ पर क्लिक करने के बाद वो बंदा वहाँ पर जाएगा और यहाँ पर आपको अपना जो एक लाइन है वो लिखनी है। तो जैसा मैं यहाँ लिख देता हूँ लर्न मार्केटिंग, ठीक है, बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, बस मैं केवल यहाँ पर लिख देता हूँ इसको, ठीक है। सिंगल मीडिया मेरे को यूज़ करनी है। इन पर्टिकुलर केस अगर आपको लगता है कि आपकी जो एप्लीकेशन है उसकी जो इमेजेस होती है उनको आप यूज़ कर सकते हैं, उसकी जो फीचर्स है उसको आप शोकेस कर सकते हैं in the form of carousel, then you can go ahead और ये कराउजल वाला ऑप्शन आप यूज़ करते हैं। For now what I am looking is कि ठीक है सिंगल मीडिया काम कर जाएगी, तो I can go ahead and put a single media over here. In terms of photo या फिर वीडियो वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है। कॉल टू एक्शन इंस्टॉल है, ठीक है। प्राइमरी जो हमारा ऐप स्टोर है दैट इज़ इंडिया, तो मैं जल्दी से यहाँ से इंडिया सेलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। ओवर हियर डीप लिंक की हमें ज़रूरत है नहीं, मीडिया हम लोग ऐड करेंगे, प्रमोटेड ओनली का यहाँ पर ये आपको दिख ही रहा है। दैट्स इट. जैसे ही आप मीडिया यहाँ पर लोड करेंगे आप देखें आपको प्रीव्यू दिख रहा है। तो this is how you are going to create an app install campaign. और उसके बाद अगर मैं नेक्स्ट पे आ जाऊँ, ठीक है, तो आप देखो आप यहाँ से कैंपेन लॉन्च कर सकते हो, ठीक है। जैसे अगर आप यहाँ पर देख रहे हो राइट साइड में आपको छोटा सा दिख रहा होगा, आप लॉन्च कैंपेन जो है वो यहाँ से कर सकते हो। कुछ केसेस में जैसे मैंने जो आपको बताया कि अगर मैं इसको चेंज कर दूं, जैसे मैं यहाँ जाता हूँ, ठीक है, और मैं अगर ऐड ग्रुप लेवल पर आ जाता हूँ यहाँ पर, ठीक है, और मैं इसको चेंज करके भी आपको दिखाता हूँ, ठीक है। जैसे हम लोग यहाँ आ जाएंगे गोल्स में, एंड गोल्स में let me select app install, और उसके बाद अगर मैं रिव्यू एंड लॉन्च कैंपेन पे आऊँ, आप देखो यहाँ पर आपको ये लॉन्च करने नहीं देगा, ठीक है। क्यों नहीं करने दे रहा है? क्योंकि वो मेजरमेंट वाली सेटिंग जब तक आप नहीं करेंगे नहीं करने देगा। आई बिलीव आपको बहुत सारी चीज़ें with regards to app install campaign समझ में आ गई होंगी। एक दो और वीडियोस आएंगे ऐप इंस्टॉल कैंपेन से रिलेटेड। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.